Hello everyone, welcome back to my channel study with me. तो आज हम जो पोएम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है EMPATHY. EMPATHY के बारे में मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था और उसी चैप्टर के एंड में जाकर हमें एक पोएम हमारी बुक में मिलती है। इस पोएम को हम एक अनकन्वेंशनल तरीके से पढ़ेंगे। तो बिफोर स्टार्टिंग द पोएम पहले हम इसकी समरी पे थोड़ा सा नज़र डालेंगे और समरी जब हमें समझ आ जाएगी तो पोएम तो समझना चुटकियों का काम हो जाएगा। समरी से भी पहले यू नीड टू नो कि इस पोएम को लिखा किसने है। तो ये लिखी है पेटे क्राउथर ने, पी ई टी ई पेटे और Crowther C R O W T H E R. इनका जन्म जो है वो 4 जुलाई को हुआ था 1949 में। ये एक ब्रिटिश जर्नलिस्ट थे, शॉर्ट स्टोरी राइटर थे, नॉवलिस्ट थे, एडिटर थे, पब्लिशर थे और एंथोलॉजिस्ट थे। अब पढ़ेंगे हम इनके द्वारा लिखी हुई पोएम EMPATHY की summary. The poem EMPATHY explores the concept of putting oneself in the perspective of an animal and understanding their experiences. The speaker contemplates how it would feel to be a cow, horse, chicken, sheep, or so, living in conditions that are uncomfortable, distressing, or even cruel. ये जो पोएम EMPATHY है ये हमें बताती है अपने आप को दूसरे के पर्सपेक्टिव में रखने का तरीका। अपने आप को दूसरे के नज़रिए से सोचो कि अगर हम उस व्यक्ति, उस जानवर, उस पर्टिकुलर चीज़ की जगह होते तो हम क्या सोच रहे होते, हमारे साथ क्या हो रहा होता। EMPATHY जो है ये हमें बताती है कि कैसे लगता आपको अगर आप एक काऊ होते या आप एक चिकन होते या आप एक हॉर्स होते या आप एक शीप होते या आप एक पिग होते। उन कंडीशंस में आप रह रहे होते जो बहुत अनकंफर्टेबल हैं, जो बिल्कुल भी कंफर्टेबल नहीं है, बहुत दुखदायक कंडीशंस है, बहुत दरिद्र कंडीशंस है and you are not enjoying to be there. कैसा लगता है ऐसी कंडीशंस में रहकर आपको? वो हमें ये बताते हैं कि वो एक एबिलिटी ना होना, जब आपके ऊपर मक्खियाँ बैठती हैं, आपकी आंखों के पास मक्खियाँ आ रही हैं, आपके हाथ नहीं हैं, आप उन्हें उड़ा नहीं पा रहे हैं, तो आपको कैसा फील होगा या आपको कैसा फील होगा। जस्ट इमेजिन कि आपने कई बार देखा होगा कि बहुत बड़े-बड़े ट्रक्स में भरकर या टेम्पोज़ में भरकर, वो जाली वाले टेम्पोज़ आते हैं जिनमें भरकर मुर्गियों को लेके जाया जाता है एक जगह से दूसरी जगह। तो उस मुर्गी, एक पर्टिकुलर मुर्गी के बारे में सोचिए कि वो क्या सोच रही होगी उस वक्त। अपने आप को उनके नज़रिए से देखें और फिर समझें, मतलब अपने आप को नहीं देखना है, उनके नज़रिए से देखना है कि वो क्या फील कर रही होंगी अपने बारे में। ठीक है, आप एक मुर्गी हो, आपको उस टेम्पो में रखा गया है और आपको अब एक जगह से दूसरी जगह लेके जा रहे हैं और डीप डाउन यू नो कि अब तुम्हें स्लॉटर करने को ले रहे हैं या तुम्हारे साथ जो भी whatever things are going to be done with you, या तुम्हें ऐसी कंडीशन में रखा गया है जहाँ पे बहुत हीट है, जहाँ पे तुम्हें इंक्यूबेशंस मतलब हीट जहाँ पे बहुत सारी होती है, या फिर मतलब कंडीशंस ही तुम्हारी ऐसी है। तुम एक पोल्ट्री फार्म में हो, इमेजिन करो तुम एक मुर्गी हो, कॉन्टीन्यूस डे लाइट तुम्हारे ऊपर पड़ रही है और बल्ब्स लगाए गए हुए हैं बहुत सारी, बहुत सारी हीट है तुम्हारे आसपास, इतनी गंदी स्मेल होती है पोल्ट्री फार्म में, अगर आपने कभी विजिट करा हो तो बहुत ही गंदी स्मेल होती है, वहाँ पे खड़े रहना मुश्किल हो जाता है। तो how it would feel to be there, ठीक है, इमेजिन करो एक मुर्गी के नज़रिए से देखने की अपने आप को कि अगर मैं मुर्गी होता तो क्या होता, या अगर मैं एक पिग होता तो क्या होता, या एक लैम्ब होता, एक भेड़ होता, एक शीप होता तो क्या होता। So that is a thing ये पोइट हमें यही समझाना चाहते हैं। स्पीकर कहते हैं कि जो ट्रू EMPATHY है, अब इसका मतलब ये नहीं है कि तुम अपने सिर्फ फिजिकल सराउंडिंग्स को देखो, तुम्हारे आसपास क्या हो रहा है, तुम ऐसा क्या फील करते, बट तुम्हारे दिमाग में क्या चलता अगर तुम एक मुर्गी होते तो तुम्हें वो भी सोचना होगा कि साइकोलॉजिकली उस एक पर्टिकुलर एनिमल के दिमाग में क्या चल रहा होगा। और ये फिर क्वेश्चन करते हैं कि क्या हम सचमुच उनकी तरह सोच सकते हैं, क्या वो देख सकते हैं जो वो देख सकते हैं, और to feel what they feel, क्या हम फील कर सकते हैं जो वो फील कर रहे होंगे। चुआंगजू के बारे में ये मेंशन करते हैं, एक एंशियंट फिलोसोफर थे, और ये बताते हैं कि किस तरीके से उन्होंने ये अडॉप्ट करी थी प्रैक्टिस अलग अलग पर्सपेक्टिव से दुनिया को देखने का, और वर्ल्ड जो है वो कैसा हो जाता है जब आप एक दूसरे के नज़रिए से दुनिया को देखो, तो एक्सपीरियंस करना चाहिए इस तरीके से भी। पोइम जो है उसका कंक्लूजन कैसे आता है, वो बस सजेस्ट करती है पोइम लास्ट में जाकर कि अपने अंदर EMPATHY लाओ एनिमल्स के लिए, और अपनी जो ट्रीटमेंट है बाकी ह्यूमन बींग्स के लिए, बाकी बींग्स के लिए भी बेहतर बनाओ। एक डीपर अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए, कंपेशन होना चाहिए, एक दया का भाव होना चाहिए हर एक लिविंग क्रिएचर के लिए। स्पीकर कहता है कि हम हार्म नहीं कॉज करेंगे किसी को, वायलेंस नहीं करेंगे, सफरिंग नहीं करेंगे अगर हम ऐसे बन जाते हैं तो। और पोएम जो है वो फर्दर कहती है कि हर एक इंसान को, हर एक बीइंग को, हर एक व्यक्ति को, हर एक जानवर को हमें as a fellow brother, as a brother जो है वो सोचना चाहिए या अपने बराबर ही समझना चाहिए। और एक कंपैशनेट और एम्पैथेटिक सोसाइटी जो है वो बन जाएगी, आ, मतलब सबके अंदर एक दया का भाव आ जाएगा, सब एक दूसरे के बारे में सोचेंगे, सबके अंदर EMPATHY आ जाएगी। EMPATHY का मतलब क्या हो गया कि अपने आप को दूसरों के पर्सपेक्टिव में रखकर फिर दुनिया को देखना, तो तब तुम्हारे अंदर वो फीलिंग आती है, तो वो भी सब लोगों के अंदर आ जाएगी, तो दुनिया कितनी अच्छी हो सकती है उसके बाद। अब ये तो हो गई हमारी पोएम की समरी। जब आपको समरी समझ आई तो दैट इज़ when हम स्टार्ट करेंगे हमारी पोएम। हमारी पोएम का नाम है EMPATHY। अपने फ़ोन को टिल्ट कर लीजिए और पोएम को अब हम जल्दी से शुरू करेंगे और आप बहुत ही जल्दी से इसे समझने लग जाएंगे। Have you ever thought how it would feel? क्या तुमने कभी सोचा कैसा फील होगा टू बी अ काउ और हॉर्स से munching grass in some wet field with flies all around your eyes, no hands to shoo them off, or worse, to be a chicken in a battery farm under the lights all day and night, the smell and the heat, or a sheep or a sow in a truck on the way to the abattoir. ये कहते हैं क्या तुमने कभी सोचा कैसा फील होगा एक गाय अगर तुम होते हैं, तुम एक घोड़े होते हो और तुम घास खा रहे हो और तुम्हारी आंखों के पास मक्खियाँ भिनभिना रही हैं और तुम उनको उड़ा भी नहीं पाते हो क्योंकि तुम्हारे पास हाथ ही नहीं है, या इससे भी ज़्यादा बुरी हालत अगर तुम्हारी कैसे होगी अगर तुम एक चिकन हो, तुम एक फार्म में हो, हर वक्त तुम्हारे ऊपर लाइटें ऑन करी हुई हैं, हर वक्त दिन रात लाइटें ऑन है, स्मेल इतनी गंदी वहाँ पे, और उसके बाद वो हीट इतनी गर्म होती है, इतनी गर्मी, और उसके बाद अगर तुम कोई शीप होते या तुम कोई पिग होते तुम एक ट्रक में भरा हुआ है और तुम्हें लेके जा रहे हैं एबेटॉर, यानी कि तुम्हें एक स्लॉटर हाउस में लेकर जा रहे हैं। कैसा फील होता तुम्हें अगर ऐसा होता तो? आई I mean mean, मतलब to be really inside the animal's head, मतलब घुस जाओ उस दिमाग में एनिमल के और सोचो उस सिचुएशन को, to see what it sees, to feel what it feels. ये सोचो वो क्या देख रहा है, ये सोचो वो क्या फील कर रहा है, उसका डर, उसका दर्द, ये महसूस करो। और जस्ट द प्लेन डिस्कम्फर्ट, या सिर्फ उसका डिस्कम्फर्ट ही महसूस कर लो। अगर तुम उसका दर्द नहीं महसूस कर सकते, उसको जो थोड़ी सी हिचकिचाहट जीवन जीने में हो रही है उसको ही महसूस कर लो, उसको जो थोड़ी सी प्रॉब्लम्स लाइफ में आ रही हैं उसको ही महसूस कर लो। क्या तुम सोच सकते हो एनिमल क्या सोच रहा होगा? क्या तुम उसकी तरह सोच सकते हो? चुआंगजो ने ऐसा किया था जब फ़ारू जो थे वो रीन करते थे, मतलब फ़ारू इजिप्ट रूलर्स हुआ करते थे वहाँ के, जब वो रूल करते थे उस वक्त उन्होंने ऐसा किया था। उन्होंने सोचा अगर मैं एक तितली होता तो, और जब उसने, जब वो जागे and when he woke he wondered if he really were a butterfly, तो उन्होंने सोच लिया कि यार हाँ मैं हूँ, ठीक है, तो ऐसे ही हमें भी करना है, ठीक है। सोच तो वो चुआंगजो रहे थे but he dreamt of being a butterfly. तो अब हमें भी इस चीज़ को प्रैक्टिस करना होगा कि दूसरों के नज़रिए से, दूसरे जानवरों के नज़रिए से या दूसरे फेलो बींग्स के नज़रिए से जीवन को देखने का, उनके जीवन को उनके नज़रिए से देखने का, और फिर हम रियल EMPATHY को पस, जो है वो परस्यू कर पाएंगे और हमारे अंदर सचमुच की EMPATHY आ पाएगी। Through another being's eyes, that way perhaps we might become more loath to kill and torture one another. फिर हम दूसरों को टॉर्चर नहीं करेंगे और मारेंगे नहीं और एक दूसरे को अच्छे से ट्रीट करना सीख पाएंगे और एक ब्रदर की तरह ट्रीट करना सीख पाएंगे। तो that was the end of the poem. I will try to upload the theme of the poem as well as the title of the poem as well as the important question and answers of the poem. Till then, keep watching the video, or uh, all the best for your exam. I hope you all will do wonders in your exam. Thank you for watching.